नमस्कार दोस्तों, YouTube के जड़ी बूटी ज्ञान चैनल में आप सभी का फिर से स्वागत है, तहे दिल से स्वागत है। तो दोस्तों, आज जिस नायाब जड़ी बूटी के बारे में जानकारी लेकर आए हैं वह नायाब औषधि, जिसकी उत्पत्ति के विषय में अनेक किंवदंतियां कही जाती हैं। यह बूटी दुर्गंधित है, लेकिन लोक में नित्य प्रयोग की जाने वाली तथा औषधियों के रूप में अमृत के समान रोगों का हरण करने वाली सिद्ध हुई है। यही नहीं, यह बूटी आधुनिक शोधों में भी शरीर के सभी तंत्रों पर प्रभावी क्रिया करने वाली, रोगों का दमन करने के कारण रसायन गुण युक्त खूब गुणकारी साबित हुई है। जी हाँ, यह नायाब औषधि व भोजन को स्वादिष्ट बनाने वाला पौधा रसोन यानी कि अम्ल रस से रहित पौधा है। इसके जो गुणों के अनुरूप भी इसके नाम रखे गए हैं। इस बूटी को थूम, बल्लई, पुड़ू, लहसुन, लहसुन, गार्लिक, Allium setivum आदि नामों से जाना जाता है। इसकी खेती संपूर्ण भारत में की जाती है। वैसे यह शीत ऋतु में होने वाली फसल है। यही नहीं, यह कड़क सर्दी को भी सह जाती है। इसकी बुआई अक्टूबर माह में की जाती है। दोस्तों, लहसुन के पौधे को लगभग सभी जानते हैं, अतः यहाँ हम इसका वानस्पतिक परिचय का वर्णन नहीं करेंगे। दोस्तों, इसके भेदों की बात करें तो यह दो प्रकार का होता है, रसोन और महारसोन। रसोन यानी कि सादा लहसुन होता है, जबकि महारसोन जिसे एक पोथिया लहसुन भी कहते हैं, जिसको देहरादून के लोग एकड़िया लहसुन कहकर पुकारते हैं। नई नई उन्नत प्रजातियों का भी विकास किया है, उनको भी तैयार की हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं लहसुन के गुणों धर्मों, विपाक, दोषकर्म आदि के बारे में। खास बात यह है दोस्त की इस नायाब बूटी में अम्ल रस नहीं होता, लेकिन अन्य पांचों रस यानी कि कटु रस, तिक्त, कसाय, लवण तथा मधुर रस सभी होते हैं। इसमें कटु रस मुख्य रस होता है। इसके गुणों की बात करें तो इसमें स्निग्ध, तीक्ष्ण, पिच्छल गुण, गुरु यानी पचने में भारी गुण भी होते हैं। यह उष्ण यानी गर्म प्रकृति वाली, विपाक में कटु, कफवात का शमन करने वाली तथा रक्तपित्त की वृद्धि करने वाली औषधि बूटी है। दोस्तों, अब बात करते हैं रसोन के प्रयोज्य अंगों, मात्रा, अनुपान, निषेध विशेष आदि के बारे में। रसोन के पौधे के जो कंद होता है, जो रसोन गुच्छ होते हैं, कि जो कलियाँ होती हैं, उनका प्रयोग और खूब किया जाता है। तो दोस्तों, कंद के कल्क पेस्ट का अगर उपयोग करते हैं तो तीन से छः ग्राम तक, अगर स्वरस का प्रयोग करते हैं तो 10 से 30 बूंदों तक, और अगर इसके तेल का प्रयोग करते हैं तो एक से दो बूंद तक की मात्रा में आयु, बल, प्रकृति आदि का ध्यान रखते हुए कर सकते हैं। दोस्तों, विद्वानों ने, हमारे ऋषि मुनियों ने रसोन के सेवन का भी प्रकृति की यानी स्वभावानुरूप मौसम, देशकाल, वातावरण तथा आदि के अनुपान आदि के हिसाब से भी सेवन विधान बताया है। यानी पित्तज विकारों में शर्करा के साथ, कफज विकारों में मधु यानी शहद के साथ और वातजन्य रोगों में घृत यानी घी के साथ सेवन करना हितकारी है। वहीं शिशिर, बसंत, ग्रीसी, ग्रीष्म यानी गर्मी में जो उष्ण प्रधान होती है, गर्मी अधिक होती है, अतः रसोन का सेवन कम करने का विधान बताया है। जबकि वर्षा, शरद, हेमंत ऋतुओं में लहसुन का प्रयोग उचित बताया गया है, क्योंकि उसमें मौसम जो है अधिक गर्म नहीं होता। निषेध विशेष की बात करें तो दोस्तों, इसका उष्ण प्रकृति वालों के लिए सेवन करना, अधिक सेवन करना हितकारी नहीं है। गर्भिणी स्त्रियों, दूषित रक्त के रोगियों, पांडु कामला के रोगियों, उष्ण व धूप में वा धूप के वातावरण में काम करने वालों श्रमिकों को भी इसका सेवन कम करना चाहिए। विद्वानों ने इसके सेवन काल में व्यायाम, क्रोध, अधिक जलपान, दूध, गुड़ का सेवन भी अहितकर बताया है। इसकी अधिक मात्रा सेवन से आमाशय व आंतों में जलन होने लगती है। अतः अहितकर प्रभाव का नाश करने के लिए धनिया, गोंद कतीरा, मीठे बादाम का तेल सेवन करना हितकारी है। दोस्तों, रसोन यानी लहसुन की दुर्गंध को सभी जानते हैं, अतः सौंफ इलायची का सेवन जो सेवन के बाद प्रयोग कर सकते हैं या इसका शोधन कर सकते हैं। इसे लहसुन की दुर्गंध व उग्रता कुछ कम हो जाती है शोधन के बाद। इसके लिए इन्हें मीट मट्ठे में रात भर भिगोकर प्रयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब बात करते हैं रसोन के कुछ स्वास्थ्य लाभों के बारे में। लहसुन एक उत्तेजक वेदना स्थापन द्रव्य है, अतः वात व्याधियों, पक्षाघात, ग्रंथि, जोड़ों का दर्द, आदि वायु विकारों में यह बहुत लाभ करता है। विद्वानों ने रसोन घृत, रसोन पाक, रसोन क्षीर, रसोन सिद्ध तैल का प्रयोग श्रेष्ठ बताया है। इसके मेध्य गुण के कारण मस्तिष्क विकारों, उन्माद, अपस्मार, मानसिक दुर्बलता आदि में भी इसका औषधीय प्रयोग किया जाता है। यही नहीं, लहसुन के सेवन से इंद्रियों की शक्ति जो खूब प्रबल होती है, जिससे दृष्टि शक्ति का खूब विकास होता है। अतः इसे नेत्रों के लिए भी हितकर माना गया है। लहसुन के उत्तेजक गुण के कारण इसे हृदय विकारों, हृदय के शोथ सूजन में भी खूब उपयोगी पाया गया है। इससे उच्च रक्तचाप भी कम होता है, क्योंकि इसकी वातानुलोमक जो क्षमता है, जो वायु को शरीर से पास कराने की, बाहर निकालने की जो क्षमता है, वह हृदय पर बना हुआ दबाव को कम कर देती है और मूत्र की मात्रा बढ़ने से हृदय की जो सूजन है वो भी कम हो जाती है। आधुनिक शोधों में पाया गया है कि लहसुन में रक्त कोलेस्ट्रॉल जो है उसको कम करने की तथा सिकुड़ी हुई धमनियों में रक्त की क्लोटिंग को रोकने की अद्भुत चमत्कारी क्षमता होती है। दोस्तों, यह आम पाचक, स्वेदजनक ज्वर का नाश करने वाली टाइफाइड, डिप्थीरिया, साइटिका, हिस्टीरिया, एकांगवात, कमर दर्द आदि विकारों में भी अच्छा लाभकारी सिद्ध हुआ है। यह विकृत वायु को निकाल देता है। यही नहीं, आधुनिक शोधों में लहसुन को मेनिंजाइटिस रोग, कैंसर, रक्त शुगर, संक्रामक तत्वों का नाश करने में भी खूब कारगर पाया गया है। यह नसों नाड़ियों का शोधन करने की, दिल की रक्षा करने, मधुमेह आदि रोगों और परेशानियों से बचाने की अद्भुत क्षमता से युक्त है। इसमें एंटी फंगल, एंटी बैक्टीरियल तत्व पाए जाते हैं। अतः यह बैक्टीरिया नाशक अद्भुत गुणों का अच्छा स्रोत है। यही कारण है लहसुन कैंसर की सेल्स को रोकने व नष्ट करने में भी खूब मददगार है। दोस्तों, अगर वात की विकृति के कारण शरीर का कोई अंग या त्वचा शून्यता पीड़ित हो गई है तो रसोन कल्प से सिद्ध तैल की मालिश करने से उसमें रक्त संचार बढ़ जाता है और वात पीड़ित अंग को आराम मिल जाता है।
दोस्तों, अगर चर्म रोग खाज खुजली हो गई है तो राई के तेल में लहसुन को पकाकर उस तेल से मालिश करने से खुजली आदि चर्म रोगों में लाभ होता है। अगर वात विकृतिजन्य गुल्म, गैस का गोला घूमना, अग्निमांद, पेट दर्द आदि परेशानियां हैं तो रसोन को घृत के साथ सेवन करने से वात व्याधियों का नाश हो जाता है। अगर उदावर्त डकारों की समस्या है तो रसोन स्वरस पाँच ग्राम, एरंड तेल दस ग्राम, सेंधा नमक तीन ग्राम तथा शुद्ध हींग भुनी हुई एक ग्राम सभी को मिलाकर गर्म कर सेवन करने से खूब गैस पास होती है और भारीपन का नाश हो जाता है। इस प्रकार उदावर्त का नाश हो जाता है। दोस्तों, अगर रक्तचाप बढ़ता है तो लहसुन, पुदीना, जीरा, धनिया, काली मिर्च आदि का जो मिलाकर उसकी चटनी बनाकर उचित मात्रा में प्रकृति अनुरूप सेवन करने से रक्त का दाब कम हो जाता है। दोस्तों, अगर पुरुष रोग है, नपुंसकता की समस्या परेशान करती है तो रसोन की कलियां या दाने छः, एक छोटा प्याज सभी की चटनी बनाकर घी व मिश्री मिलाकर सेवन करने से खूब शक्ति बढ़ती है तथा नपुंसकता का नाश हो जाता है। दोस्तों, अगर गठिया रोग की परेशानी है, जोड़ों में गांठें बन गई हैं, दर्द पीड़ा होती है तो गोदुग्ध को गर्म करके उसमें रसोन स्वरस पाँच ग्राम मिलाकर पिलाने से गठिया रोग में खूब आराम आता है। दोस्तों, अगर आंत वृद्धि की समस्या हो गई है तो इस प्रयोग से आंत वृद्धि की जो पीड़ा है, गैस व शोथ सूजन का नाश होकर बहुत आराम मिलता है। इसके लिए रसोन, पिया बांसा, पुनर्नवा, सौंठ, पाठला सभी का उचित मात्रा में क्वाथ बनाकर पिलाने से लाभ होता है। इस प्रकार इस नायाब प्रकृति की सौगात बूटी के हजारों प्रयोग हैं जो बड़े गुणकारी व रोगनाशक हैं। हजारों रक्षक रोगनाशक औषधियाँ इसके संयोग से बनाई जाती हैं। वह खूब असरकारी व खूब गुणकारी सिद्ध हुई हैं। इसके गुण विस्तृत हैं जिन पर बड़ा विस्तार संभव हो सकता है। तो दोस्तों, अनेक पुरातन योग प्रयोग भी इसके वर्णित हैं। तो दोस्तों, जड़ी बूटियों का प्रयोग करें और अपने व अपने परिवार के स्वास्थ्य की रक्षा करें। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।